health से जुड़ी सभी समस्याओं का समाधान पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए healthy health यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आप तक पहुंच सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
एक शहद का सेवन शहद में इतने गुण समाये हैं कि इसे एक औषधि कहा जाता है। शहद में कई बीमारियों का समाधान छिपा है, लेकिन आपको ये जानना भी ज़रूरी है कि अगर शहद का सही तरीके से सेवन ना किया जाए तो ये हमारे स्वास्थ्य पर बुरा असर भी डालता है। आयुर्वेद में यह बताया गया है कि शहद को किन चीज़ों के साथ खाएं और किन के साथ नहीं। आइए जानते हैं किन रूपों में हानिकारक है शहद का सेवन। दो गर्म चीज़ों के साथ। गर्म चीज़ों के साथ शहद का सेवन जहर के समान माना जाता है। शहद की तासीर गर्म होती है। अगर इसे गर्म खाने के साथ खाते हैं तो दस्त यानी कि लूज मोशन होने का सबसे ज़्यादा खतरा रहता है। इसके अलावा भी कई health प्रॉब्लम्स होने का डर बना रहता है। तीन चाय या कॉफ़ी। अगर आपको लगता है कि सर्दी जुकाम होने पर अगर चाय के साथ शहद का सेवन किया जाए तो बहुत फायदेमंद होगा, तो आपको बता दें कि ऐसा कभी भूल कर भी ना करें। चाय या कॉफ़ी के साथ शहद का इस्तेमाल करने से ये बॉडी का टेम्परेचर बढ़ा देता है, जिसके चलते शरीर में घबराहट और स्ट्रेस बढ़ता है। चार मूली के साथ शहद और मूली आपस में एक दूसरे के धुर विरोधी हैं। शहद के साथ मूली खाने से बॉडी में टॉक्सिन्स बनने लगते हैं। इससे बॉडी पार्ट डैमेज होने का खतरा बढ़ जाता है। शहद और मूली के बीच में करीब एक घंटे का अंतर होना चाहिए। पाँच गर्म पानी के साथ। हालांकि शहद को गुनगुने पानी के साथ लेने की ही सलाह दी जाती है, लेकिन अगर आप इसे ज़्यादा गर्म के साथ लेते हैं तो ऐसा करना छोड़ दें। ज़्यादा गर्म पानी के साथ शहद लेने से बॉडी में गर्मी पैदा होती है, जिसके चलते पेट खराब और अन्य रोग होने की संभावना बढ़ जाती है।